मैं तो लड़ूँगा पार्टी से, वो तो फिक्स है।
बिहार के जो हालात है ना, उसके लिए सिर्फ राजनेता जिम्मेदार नहीं है, बिहार की जनता भी जिम्मेदार है।
एकदम बिल्कुल, मैं वीडियो में बोलता हूँ, बिहार का एक नेता का मतलब कि बता दीजिए जिस एक नेता पे जो है बिहार के लोग भरोसा करते।
आ,
आज जो है सरकारी अधिकारियों का जंगल राज चालू है बिहार में। दीपावली के समय में देखिए कि लोग समझते हैं कि हम लोग जानवर हैं, ट्रेनों में भर दिया जाता है।
तो क्या गारंटी है कि manish Kashyap अगर जीत गए तो वो बिहार से बाहर जाकर अपना सेटलमेंट नहीं करेंगे या अपने परिवार को बाहर नहीं भेजेंगे?
है भरोसा भरोसा है मेरे ऊपर, वोट दीजिए, नहीं भरोसा है तो उनको दीजिए। पवन भैया से तो कम टैलेंटेड हम भी नहीं है। अनपढ़ जाहिल गंवार नेता जो बिहार को बर्बाद कर रहे हैं, वो एक टैलेंटेड जो है manish Kashyap से डर गए। और पाकिस्तानी हैकरों, मैं कहना चाहता हूं तुम लोगों से कि अगर भारत के यूट्यूब चैनल को हैक करने का प्रयास करोगे तो 36 रफेल फाइटर हम लोग मंगा के रखे हैं, 36 और ऑर्डर करेंगे। हम में से बहुत सारे यूट्यूबर कुंवारे हैं और आपके यहाँ बहुत सारी सीमा है, हम लोग बड़े प्यार से लेके आएंगे और दहेज में रावलपिंडी, लाहौर और कराची भी लेके आएंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF news और आपके साथ मैं हूं Namrata. manish Kashyap, जब जब ये नाम लेते हैं तो जितनी भी मैं स्टोरीज चलाती हूं कमेंट सेक्शन में कमेंट आते हैं son of Bihar, future CM of Bihar. मुझे लगता है मनीष जी ने इस बात को सीरियसली ले लिया है क्योंकि आगामी लोकसभा चुनावों में बिगुल फूंकने वाले हैं और इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। सवाल मेरे पास बहुत सारे हैं, पहले मुझे ये बताइए कैसे एकदम से सोच लिया या फिर पहले से कभी प्लानिंग थी कि मैं चुनाव लड़ूंगा और मैं बिहार बदलूंगा? क्योंकि बिहार का इतिहास मनीष जी ये रहा है, बड़े टैलेंटेड लोग हैं लेकिन रुकते नहीं है बिहार में, एक बार बाहर निकल जाए तो पलटकर अपने अपने राज्य को, अपने शहर को देखते नहीं है। manish Kashyap उस प्रथा को बदलने जा रहे हैं, लड़ेंगे चुनाव?
देखिए, मैं मेरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो पूना से कंप्लीट हुआ। इंजीनियरिंग बड़ी मुश्किल से मैं पास हुआ और फर्स्ट डिवीजन से पास हुआ। उसके बाद से जब मैं बिहार आया तो मैंने सोचा कि शिक्षा का मतलब ये होता है कि आप जो है उन लोगों की मदद करें जो लोग कहीं ना कहीं परेशान हैं। ये मतलब ये नहीं होता है कि आप अपना पेट, आप अपना रोजी रोटी, आप अपने परिवार को जो है भरण पोषण कर लिए। तो फिर उसके बाद से मैं बहुत सारा प्रयास किया, बदलने का प्रयास किया। कुछ लोगों ने मेरी बातों को सुना, कुछ लोगों ने नहीं सुना। इस बीच में तेजस्वी यादव जी के प्रकोप के कारण मैं जेल चला गया। 9 महीना मैं जेल रहा। जेल से निकलने के बाद जब मैं जेल गेट के बाहर आया और मैंने देखा कि लोगों को मेरे से उम्मीद है और लोग चाहते हैं कि कुछ बिहार में अच्छा होना चाहिए, तो बिहार में अगर भला हो, बिहार का अगर विकास हो, तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, पॉलिटिक्स। उसके अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है। बिहार से आईएएस आईपीएस रोज पैदा होते हैं, डॉक्टर इंजीनियर रोज पैदा होते हैं और बिहार छोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि राजनेताओं ने बिहार को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया। उसके बाद से मैं घूमते रहा बिहार और देखते रहा। लोगों ने कहा, महिलाओं ने कहा, गरीब लोगों ने कहा, गरीब बच्चों ने कहा कि मनीष जी आप चुनाव लड़िए, हम लोग चंदा देंगे। ऐसे अनेकों वीडियो जो है वायरल हुए कि आप चुनाव लड़िए, हम लोग चंदा देंगे। मैंने बोला कि, कि आप लोग पार्टी से ऊपर उठ के, जाति से ऊपर उठ के जो है निर्णय ले पाएंगे, काबिलियत पे निर्णय ले पाएंगे, विकास पे निर्णय ले पाएंगे कि बिहार का विकास हो। उन लोगों ने कहा हाँ, तो मैंने कहा हाँ कि मैं चुनाव लड़ूंगा।
अब सीट चुनना था, चूंकि सीट चाहिए आपको, एक ना एक कोई सीट चाहिए कि जहां से आप चुनाव लड़ सकते हैं। तो champaran आपने देखा होगा इतिहास के पन्नों में कि क्रांतिकारी भूमि रही है और नरेंद्र मोदी जी जब champaran में आए थे रैली में अभी पांच सात दिन पहले, तो उन्होंने साफ साफ कहा था कि ये क्रांतिकारी भूमि है और भारत के स्वतंत्रता में इसका बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म।
भारत तो स्वतंत्र हो गया और स्वतंत्र देश का स्वतंत्र राज्य बिहार भी है, लेकिन समस्या यह है कि बिहार के लोग गुलाम है। तो मैंने सोचा कि शुरुआत वहीं से करेंगे जहां से गांधी जी ने किया था, और champaran सीट मैंने चुना है और मैं चुनाव हंड्रेड परसेंट लड़ूंगा।
हम्म। कहाँ से लड़ने का आपका इरादा है, मतलब किस पार्टी से लड़ने का इरादा है, या आपने जैसे कि कहा कि मैं जनता के
देखिए मैं तो लड़ूंगा, मैं तो लड़ूंगा, मैं तो लड़ूंगा पार्टी से, वो तो फिक्स है, वो फिक्स है, मैं लड़ूंगा, मैं पार्टी से लड़ूंगा, वो फिक्स है, और चुनाव लड़ूंगा वो समय पे मैं सब कुछ बता दूंगा।
कौन सी पार्टी से? नहीं, कौन सी पार्टी से? कुछ तय हुआ है, कुछ इंटरनल बात हुई है?
देखिए हमारा तो कोई गॉडफादर है नहीं दिल्ली में बैठा हुआ, मैंने तो संघर्ष किया है, जमीन पे संघर्ष किया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे पास तो सूटकेस है नहीं कि सूटकेस में पैसा भरे और दिल्ली लेके निकल गए और जाके सूटकेस थमा दिया और हमारा पैर भी वहां पे करना शुरू कर दिया कि नहीं मनीष अच्छा है, मनीष अच्छा है। यहाँ पे तो सूटकेस फैसिलिटी है ना बहुत सारे पार्टियों में।
हम्म हम्म
हालांकि पार्टी के पास पैसा जाता है कि नहीं जाता है, लेकिन पार्टी और कैंडिडेट के बीच का जो दलाल होते हैं, जो दलाली करते हैं, उन लोगों के पास पैसा तो पहुंचता है, और वैसे लोगों के पास manish Kashyap ने तो पैसा पहुंचाया नहीं है, हमारे पास तो औकात नहीं है, और अगर हम पैसा पहुंचाएंगे तो हम जनता के लिए काम नहीं करेंगे।
हम्म हम्म ठीक है। ये बताइए, पैसा नहीं है तो चुनाव कैसे लड़ेंगे? क्योंकि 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 हमें
एकदम बिल्कुल लड़ेंगे, जनता के आशीर्वाद से लड़ेंगे। ये देखिए, ये परसेप्शन news चैनलों में गलत मत बनाया कीजिए आप लोग कि पैसा वाला ही चुनाव लड़ेगा।
हम्म पैसा वाला नहीं, मनीष जी सुनिए, नहीं नहीं सुनिए, आप अग्रेसिव हो रहे हैं।
और नहीं, अगर ये आप लोग, हाँ।
मेरा कहने का मतलब ये था, हमने जितना भी बैकग्राउंड देखा है, प्रचार प्रसार सब में पैसा लगता है।
हाँ। हाँ।
जब manish Kashyap मेरे जैसा है, आपके जैसा है, आपके जैसा है, तो वो चुनाव कहाँ से लड़ेगा?
लगता है ना, तो ये सच्चाई आप ये आप ये सच्चाई आप ये सच्चाई सामने लाइए, लोगों के सामने लोगों के सामने लाइए कि पैसे वाले जब चुनाव जीतेंगे, पैसा खर्चा करके जीतेंगे, बीस करोड़ रुपया खर्चा करके जीतेंगे, तो वो आपके लिए काम नहीं करेंगे।
आप पहुंचाइए ना।
फिर वो चार साल ग्यारह महीना गायब रहेंगे और सिर्फ एक महीना दिखेंगे जब अगली बार चुनाव होगा तब।
ठीक है। हम्म
हम अपना एक रुपया खर्चा नहीं करेंगे चुनाव में, हम एक रुपया खर्चा नहीं करेंगे।
हम्म हम्म
हम दो दो रुपया, पांच पांच रुपया, दस दस रुपया आशीर्वाद के रूप में लेंगे, उनके पैसे से चुनाव लड़ेंगे और चुनाव जीतने के बाद उनके लिए काम करेंगे।
हम्म
ये मेरा कंसेप्ट है। और ऐसा नहीं है कि manish Kashyap अकेला है बिहार के, बि, बिहार नहीं, मैं अपने लोकसभा की बात नहीं कर रहा हूं, बिहार के अनेकों लोकसभा क्षेत्र में अनेकों ऐसे युवा हैं, अनेकों ऐसे लोग हैं, अनेकों ऐसे काबिल लोग हैं जो मेरे से कांटेक्ट में है, टच में है, और वो बोल रहे हैं कि मनीष जी हम लोग बिहार को बदलना चाहते हैं।
नहीं, अकेले तो आप नहीं हैं। हम्म हम्म
अगर उन लोगों ने अपना घोषणा पत्र स्टाम्प पेपर पे लिख के अच्छे ढंग से दिया, मैं उन लोगों के साथ हूं। और बिहार बदलने की कहानी जो है 2024 में उसकी नींव फिर से रखी जाएगी।
फिर से और इसी चुनाव में रखा जाएगा।
मुझे ये बताइए कि पूर्वी champaran आपकी फेवरेट सीट रहेगी या पश्चिम champaran?
champaran मेरा फेवरेट सीट है, वो पूर्वी हो या पश्चिम हो, और चूंकि दोनों बाढ़ से पीड़ित क्षेत्र है, एक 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 जगह मेरा घर है और एक जगह मेरा जमीन है, तो champaran मेरा फेवरेट सीट है और कंडीशन के हिसाब से जो है मैं वहीं से लड़ूंगा चाहे कुछ भी हो जाए।
हम्म। कोई सा भी हो। हम्म। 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 अच्छा, अब बीजेपी, मुझे ऐसा लगता है कि इस वक्त सबसे ज्यादा जो एक्टिवली आगे बढ़ रही है इन चुनावों में वो बीजेपी है, और मैं इसमें कहने में कोई गुरेज भी नहीं करती क्योंकि जब हम जमीनी स्तर पर उतरते हैं,
हमने 40 में से उनतालीस सीट बीजेपी को दिया।
मैं वही कह रही हूँ क्योंकि हम
मैं हम हम बिहार के लोग 40 में से उनतालीस सीट बीजेपी को दिए।
ठीक है।
पिछले 10 साल में एक बार बिहार के विकास पे मीटिंग नहीं हुआ, एक नदी से नदी को नहीं जोड़ा गया, बाढ़ में चूड़ा मीठा के अलावा कुछ नहीं दिया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें राजद, बीजेपी, कांग्रेस, जदयू, सब सब कम्युनिस्ट पार्टी, सब लोग थे, सबकी सरकार बनी पिछले 10 साल के अंदर।
हम्म। हम्म।
ऐसा कोई भी ऐसा कोई भी पार्टी नहीं है जो सरकार में नहीं रहा, सत्ता का मलाई नहीं खाया।
लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया। बिल्कुल बिल्कुल।
जब बाढ़ आता है तो कुर्ता पैजामा पहन के जो है अपने गार्ड के कन्हैया पे बैठ के जो है पानी के अंदर घुसते हैं ये लोग, फोटो खिंचवाते हैं, फिर निकल जाते हैं। वो नहीं चाहिए। अब चूरा मीठा का गया जमाना, हमें हमारा हक चाहिए। और कोई भी पार्टी हो जो सत्य रहेगा, वो पहले भी manish Kashyap बोलता था, अभी भी manish Kashyap बोलता है। 40 में से उनतालीस सीट हमने बीजेपी और बीजेपी गठबंधन को दिया।
हम्म।
एक नेता ने लोकसभा में कभी बिहार के बाढ़ पे चर्चा किया?
हम्म।
नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि कहीं नहीं तो कहीं बिहार के लोग पार्टी के नाम पे और जाति के नाम पे वोट देते हैं।
बटे हुए हैं।
और पार्टी भी जानता है कि भाई हम अपने आप को मजबूत करेंगे, हम बाढ़ पे काम करेंगे, बिहार के लोग वोट नहीं देंगे। लेकिन अब बिहार के लोग जग चुके हैं, अब बिहार के लोगों को बाढ़ का स्थायी समाधान चाहिए, रोजगार चाहिए, शिक्षा व्यवस्था चाहिए, स्वास्थ्य व्यवस्था चाहिए, अपहरण जो वहां पे उद्योग बन चुका था वो खात्मा चाहिए, अच्छी रोड चाहिए, जो हत्याएं रोज हो रही है वो वो खत्म होना चाहिए।
हम्म। मैं वही वही मैं पूछ रही हूँ कि मेरा सवाल पार्टी से जुड़ा हुआ था कि क्या बीजेपी से आपको उम्मीदें हैं कि आपको टिकट मिलना चाहिए, क्योंकि जो आ, मुझे लग रहा है कि नाम तो तय कर लिया है बीजेपी ने।
मुझे भगवान से उम्मीद है,
हम्म किसी पार्टी से नहीं है।
मुझे भगवान से उम्मीद है, और भगवान जहां भी भेजेंगे मुझे और मेरे लिए जो भी करेंगे वो अच्छा करेंगे।
हम्म।
क्योंकि अगर भगवान नहीं होते, धरती पे एक ऐसी ताकत नहीं होती, तो शायद मैं नौ महीना के अंदर जेल से बाहर नहीं निकलता और मेरे ऊपर एनएसए लगा था, मैं इन सारे समस्याओं से बाहर नहीं निकलता।
हम्म। बिल्कुल।
तो मुझे भगवान पे भरोसा है और मुझे भगवान से बेहद प्यार है, भगवान को भी मुझसे प्यार है, मुझे पता है।
हम्म। मतलब मनीष manish Kashyap ने सोच लिया है कि जो आपने बयान दिया था कि अगर मैं सिस्टम में घुस गया तो सारे दलालों को हटा दूंगा, हटाएंगे।
पहला काम, पहला काम उन दलालों के वजह से ना जाने बिहार के कितने लोग मरते हैं।
हम्म।
अब जाके देखिए ना, पूर्वी पश्चिमी champaran के अस्पताल के कंडीशन देखिए।
हम्म। हम्म।
आप पूर्वी पश्चिमी छोड़ दीजिए, पूरे बिहार के अस्पताल का कंडीशन देखिए, ना जाने कितने गरीब रोज मरते हैं। अभी मेरे पास फोन आया था, एक आदमी जो है अस्पताल में परेशान है, आयुष्मान कार्ड का जो है उसके साथ धोखाधड़ी किया जा रहा है, अभी उसको फोन किया, अस्पताल में फोन किया।
हम्म।
तो ये सारी चीजें हैं, हम लोग लड़ेंगे चुनाव, शुरुआत होगी champaran से।
हम्म।
बिहार के अगर कोई युवा घोषणा पत्र अपना स्टाम्प पेपर पे लिख के देंगे और अगर आपके अंदर काबिलियत है, आप मिलिए, हम लोग सब साथ देंगे और बदलेंगे भी यार, कुछ भी हो, लड़ेंगे नहीं तो जीतेंगे कैसे? आज हम लोगों को लड़ना जरूरी है।
रिज़ल्ट क्या होगा उसका परवाह किए बिना हम लोग लड़ेंगे एकदम। और आप लोग तैयार हो जाइए बिहार बदलने के लिए, शुरुआत यहीं से होगा।
ठीक है।
अगर दिल्ली के सदन में बिहार की बातें जो है दमदार तरीके से नहीं गुजेगी तो मैं दावे के साथ कहता हूँ कि बिहार जो है अभी 40 साल पीछे है, पाँच साल बाद जो है 45 साल पीछे हो जाएगा।
लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ मनीष जी, मैं तो यहाँ दिल्ली में रहती हूँ, लेकिन मैंने एक चीज नोटिस की है, इतने साल से मैं भी मीडिया में हूँ, बिहार के जो हालात है ना उसके लिए सिर्फ राजनेता जिम्मेदार नहीं है, बिहार की जनता भी जिम्मेदार है।
एकदम बिल्कुल, मैं वीडियो में बोलता हूँ।
आ, कब किसकी सरकार पलट रही है, गठबंधन किसके साथ हो रहा है, नीतीश फिर सीएम बन रहे हैं और मुद्दे खत्म हो गए हैं बस।
अरे इतना देखिए, राजनीति में ये लोग इतना गिरे हुए हैं, इतना गिरे हुए हैं कि आप देखिए बिहार का एक नेता का मतलब कि बता दीजिए जिस एक नेता पे जो है बिहार के लोग भरोसा करते हो, सिंगल नेता पे जो बिहार के लोग कह सके कि हाँ ये बिहार का भाग्य विधाता हो सकता है, बिहार को बदल के रख सकता है, एक नेता को बताइए। जो बड़ी पार्टियाँ हैं, वो चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो या जो भी हो, ये यहाँ पे दिल्ली में बैठे रहते हैं, इनको पता है कि हमको बिहार जीतना है, तो ये लोग क्या करते हैं कि जातीय समीकरण सेट करके जो है टिकट देते हैं।
हम्म। समीकरण। हम्म। हम्म।
ये कहीं नहीं तो कहीं गलत है। जातीय समीकरण सेट करके जब तक बिहार में टिकट मिलते रहेगा और जाति के नाम पे बिहार के लोग वोट करते रहेंगे, तब तक बिहार के लोग अपनी बर्बादी की कहानी खुद लिखते रहेंगे।
मुझे ये बताइए, लालू शासन जब था, जंगल राज जब हम कहा करते थे, मैंने तो वो महसूस नहीं किया क्योंकि मैं बिहार में नहीं रही, लेकिन जो वीडियोस, जो तस्वीरें, जो खबरें मैंने पढ़ी, क्या एकदम रौला था, साले से लेकर इस रिश्तेदार तक लालू प्रसाद का पूरा परिवार एकदम दबदबा था। क्योंकि आप बिहार में रहे हैं, आपने वो चीज देखी है, मुझे वो दर्शकों को समझानी है। एज अ बिहारी, आप एक बिहार का आदमी होकर मुझे समझाइए क्या था वो जंगल राज जिसके लिए आज मेरे ऑफिस में कई लोग हैं सीधा कहते हैं कोई आ जाए लालू और लालू का परिवार नहीं आना चाहिए।
देखिए देखिए
इतनी नफरत था, बिल्कुल ये बात कहते हैं, मुझे वो चीज समझने क्या था।
ये बात कहते हैं ना, ये बात कहते हैं ना, चलिए वो जंगल राज खत्म हुआ, ये बात सत्य है कि जंगल राज खत्म हो गया, और आज जो है सरकारी अधिकारियों का जंगल राज चालू है बिहार में।
हम्म।
बस वो जंगल राज जो गुंडों का जंगल राज था, जो अपहरण करने वाले लोगों का जंगल राज था, बाहुबलियों का जंगल राज था, माफियों का जंगल राज था, वो खत्म हो गया। आज आईएएस का जंगल राज हो गया, आईपीएस का जंगल राज हो गया, सरकारी अधिकारियों का जंगल राज हो गया, यूनिवर्सिटी में जो है वीसी है उनका जंगल राज हो गया, शिक्षा विभाग में जो बड़े अधिकारी है उनका जंगल राज हो गया, स्वास्थ्य विभाग में जो बड़े अधिकारी है उनका जंगल राज।
ये जंगल राज तो हर राज्य में है।
नहीं, बिहार में कुछ ज्यादा है।
हम्म।
आप बताइए कि 1990 से लेकर 2005 के बीच में उस जंगल राज के वजह से जितने लोग नहीं मरे, उससे कहीं 100 गुना ज्यादा 2005 से लेके 2024 के बीच में ये सरकारी अधिकारियों के भ्रष्टाचार, लापरवाही और इनका गुंडाई और इनका करप्शन के वजह से जो है 100 गुना ज्यादा लोग मर गए।
हम्म। हम्म।
तो जंगल राज आज भी बिहार में है।
हम्म।
बस सत्ता जो है वो ट्रांसफ़र हो गया, जंगल राज का तरीका ट्रांसफ़र हो गया। पहले अपहरण करके जो है लोगों से पैसा वसूली किया जाता था, अब बोला जाता है कि तुम अपना मृत्यु प्रमाण पत्र बनवाओगे तब पैसा लेंगे, जन्म प्रमाण पत्र बनवाओगे तब पैसा लेंगे, सरकारी अस्पताल में तुम्हारा इलाज नहीं करेंगे, दलाल आ जाते हैं, आशा की कार्यकर्ता बहुत सारी लोग आ जाती हैं और उनको जो है प्राइवेट अस्पताल में लेके चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
आशा की कार्यकर्ता क्यों ऐसा करती हैं? क्योंकि आशा के कार्यकर्ताओं को जो है पंद्रह हज़ार रुपया महीना मिलना चाहिए, उनको उतना मिलता नहीं है, बेचारी अपना घर रोटी रोजी रोटी कैसे चलाएँगे।
हम्म।
स्कूल में चले जाइए, जो खाना बनाने वाली होती है उनको सोलह सौ रुपया मिलता है। जब सोलह सौ रुपया मिलेगा महीना में, यानी पर डे पचास रुपया के आसपास मिलेगा, तो वो क्या करेगी, राशन को चो, तो चोरी करेंगे।
हम्म।
तो जंगल राज अभी भी बिहार में है। जो कहता है कि बिहार में अभी जंगल राज नहीं है, वो बिहार के लोगों को मूर्ख बना रहा है। आज ट्रेनों में भर भर के जाते हैं हम लोग, हम लोगों को जंगली बना दिया जाता है ट्रेन में। दीपावली के समय में देखिए कि लोग समझते हैं कि हम लोग जानवर हैं, ट्रेनों में भर दिया जाता है। होली के समय में सब देखिए।
एक चीज मैं एक चीज और बताती हूँ मैं मनीष जी, जो मैंने जो मैंने फील की है, आप किसी को भी कह लीजिए तो यूपी से है, ये तो दिल्ली से है, लेकिन बिहार के लोगों के लिए जब बोला जाता है ना, ये तो बिहार से है, डेरोगेटरी रिमार्क एकदम, वो इमेज कब चेंज होगी बिहार में?
हम्म हम्म। वही इमेज जब हम जैसे लोग जो है बिहार के लिए लड़ेंगे तब चेंज होगी। यहाँ पे तो नेता जाते हैं और जो जो हमारे बिहार के जो बड़े नेता हैं, उन जो लोकसभा में जाते हैं उनमें से ज्यादातर, मैं सबका नहीं कह रहा हूं, लेकिन ज्यादातर अपना हॉस्पिटल चला रहे हैं, अपना स्कूल चला रहे हैं, अपना वेयर हाउस चला रहे हैं, अपना वेयर हाउस चला रहे हैं, रोड का ठेकेदारी उनका बेटा जो है उनका रिश्तेदार कर रहा है, बड़ा बड़ा भवन निर्माण में उनके रिश्तेदार घुसे हुए हैं।
हाँ। हम्म। ये लोग तो सेटल हैं।
वो लोग जो है सिर्फ और सिर्फ अपना रोजी रोटी के लिए कर रहे हैं। और सबसे कमाल की बात यह है कि बिहार के सारे नेताओं के बच्चे बिहार से बाहर पढ़ते हैं।
हम्म।
अगर उनके बच्चे बिहार में पढ़े, उनकी बीवी का जो है इलाज जो है बिहार में, उनके बच्चों का इलाज बिहार में हो, तब बिहार के लोग आप लोग वोट दीजिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर उनके बच्चे बिहार से बाहर पढ़ रहे हैं तो जो अपने बच्चों को बिहार में पढ़ाने लायक एक स्कूल नहीं बना पाए नेता, वो आपके बच्चों के लिए स्कूल कैसे बनाएँगे? जो अपनी बीवी और बच्ची का इलाज के लिए एक अस्पताल नहीं बना पाए, वो आपके लिए कैसे बनाएँगे?
तो क्या गारंटी है कि manish Kashyap अगर जीत गए तो वो बिहार से बाहर जाकर अपना सेटलमेंट नहीं करेंगे या अपने परिवार को बाहर नहीं भेजेंगे?
है भरोसा, भरोसा है मेरे ऊपर, वोट दीजिए, नहीं भरोसा है तो उनको दीजिए जिन पे भरोसा है।
कमेंट करके बताइएगा भरोसा है कि नहीं है।
एकदम नहीं, हमारे माथे पे तो लिखा हुआ नहीं है, नहीं ना लिखा हुआ है, क्या पता हमसे भी गलती हो जाए। आपको जिस पे भरोसा है उसको वोट दीजिए, लेकिन वोट देने से पहले आप अपनी बीबी के आँखों में आँखें डाल के जाइए वोट देने और कहिए कि मेरी पत्नी, मैं पति का धर्म निभाऊँगा और तुम्हारा तुम्हें सारे संकटों से बाहर निकालूँगा। अपने बच्चे के आँखों में आँखें डाल के जाइए वोट देने और कहिए कि बाबू मैंने इस धरती पे तुम्हें पैदा किया है तो इस बार वोट देने जा रहा हूँ तुम्हारा भविष्य बनाने के लिए। और तब जाके आपका दिल का आवाज जिसको वोट देने के लिए कहे दे दीजिएगा। उसमें अगर manish Kashyap का नाम आए तो दीजिएगा, नहीं आए तो जिसका भी नाम है उसको वोट दीजिएगा।
एक सवाल मेरा और है, अभी तो आप कह रहे हैं कि चलिए देखे जाएगा जिस भी पार्टी से आप लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, जनता के जैसे भी आपने कहा, मान लीजिए अगर बीजेपी आपको champaran से ना उतार कर किसी और सीट से उतार दे, बदलाव भी तो आपको करना है ना बिहार में, तो आप किसी भी सीट से उतर कर कर सकते हैं।
हम कहीं से चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं, कहीं से।
तैयार है। पवन प, पवन सिंह की तरह टिकट वापस तो नहीं हो जाएगा कि भाई मुझे आरा से चाहिए था?
आ, आप बताइए, ठीक है, पवन भैया का हम बहुत सम्मान करते हैं, वो भी मेरा बहुत सम्मान करते हैं, ठीक है। हम दोनों तो, आ, ये आसनसोल से उनको टिकट मिला, आसनसोल से उनको हटा दिया गया। पवन भैया से तो कम टैलेंटेड हम भी नहीं है।
हम्म।
अगर पब्लिक, अगर डेवलपमेंट के मामले में देखा जाए, हम उनसे ज्यादा नहीं बता रहे हम अपने आप को, हम हम लेकिन हम तो अगर बिहार के मुद्दों पे बात किया जाए, लॉजिकली जेन्युइन अगर बात किया जाए, तो हम भी तो बात करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम काहे नहीं नाम हो सकते हैं? काहे नहीं? काहे कि हमारे पास पैसा नहीं है, हम गरीब परिवार से पैदा हुए हैं, या हम मल्टी टैलेंटेड है, इसलिए जो है जो वो नेता जो है हमसे डरते हैं।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। हो सकता है बतौर यूट्यूबर काम कर रहे हैं।
जो बिहार को बर्बाद कर रहे हैं, अनपढ़ अनपढ़ जाहिल गंवार नेता जो बिहार को बर्बाद कर रहे हैं, वो एक टैलेंटेड जो है मनीष कश्यप से डर गए। ये मेरा एरोगेंसी नहीं है, मेरा घमंड नहीं है, मेरा एटीट्यूड नहीं है, बिहार के प्रति मेरा समर्पण है, इसलिए मैं बोल रहा हूं।
हम्म। हम्म।
क्या या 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 उन लोग या उन लोगों से मैं कम पढ़ा लिखा हूं?
नहीं, लालू का बयान, लालू नहीं नहीं, मैं वही कह रही हूँ, लालू जी का बयान तो मुझे याद है कि अगर कल को उन्हें पढ़ाई लिखाई करा देंगे तो वोट देना सीख जाएंगे, समझना सीख जाएंगे।
सिर्फ परिवारवाद लाल, सुन सुनिए ना, नहीं मोदी जी आके champaran में बोले परिवारवाद खत्म करो, परिवारवाद खत्म करो।
हम्म।
भाई जब मोदी जी बोल रहे हैं परिवारवाद खत्म करो, champaran में लालू जी के परिवार पे डायरेक्ट हमला कर रहे हैं, भाई तो इधर भी तो परिवारवाद है, इसको भी तो खत्म किया जाए, इधर का भी तो परिवारवाद पूरा बिहार को बर्बाद किया है।
हम्म।
पार्टी कोई भी हो, मोदी जी ने गुजरात को चमका दिया, मोदी जी ने पूरा देश को चमकाया बिहार को छोड़ के।
हम्म। हम्म।
मनमोहन सिंह भी अपने प्रधानमंत्री कार्यकाल में जो है कुछ ना कुछ काम किए किए, हम उनकी भी प्रशंसा करते हैं, उन्होंने भी पूरा देश को चमकाया बिहार को छोड़ के।
हम्म। हम्म।
बिहार के लिए पूरे देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रधानमंत्री काम किया जिसको पूरे बिहार के लोग याद करते हैं, और 2004 का चुनाव जब आया तो उस प्रधानमंत्री को हरवा दिए, अटल बिहारी वाजपेयी।
हम्म।
उनके अलावा जो है बिहार के लिए कोई काम नहीं किया। और उसके बाद से अगर किसी नेता ने काम किया तो नितिन गडकरी।
हाँ।
उसके अलावा कोई ऐसा नेता आके कहे कि हमने बिहार के लिए पिछले 50 साल में पांच काम किया, बिहार के लोग जवाब देंगे।
manish Kashyap कौन से पांच काम करेंगे अगर जीत जाते हैं तो?
देखिए, सबसे पहले तो दलालों को भगाना है बिहार से, जो ये दलाली कर करके दिमक की तरफ बिहार को जो है बर्बाद कर दिए।
हम्म।
अब बताइए, बिहार एक ऐसा राज्य है, मेरा वो वीडियो बहुत वायरल हुआ था, जहां पे पैदा होने के बाद घूस देना पड़ता है और मरने के बाद घूस देना, पैदा होने से पहले घूस देना पड़ता है और मरने के बाद।
हाँ।
जन्म प्रमाण पत्र बनाइए, बिना घूस दिए आपका जन्म प्रमाण पत्र नहीं बनाएगा सब, और बनाएगा सब तो नाम गलत, नाम गलत तो डेट ऑफ बर्थ गलत, माता पिता का नाम गलत करेगा ही सब करेगा।
हम्म। नहीं बनेगा।
और मरने के बाद मृत्यु प्रमाण पत्र बनवाने जाइए किसी भी सरकारी अस्पताल पे, अस्पताल में पोस्टमार्टम रिपोर्ट देने के बावजूद नगर निगम में चले जाइए, सब कुछ करने के बावजूद तो वहां पे अगर घूस नहीं दीजिएगा तो गलत बना देता है सब मृत्यु प्रमाण पत्र। तो जहाँ जिस राज्य में जन्म लेने से पहले घूस देना पड़े और मरने के बाद घूस देना पड़े, जरा सोचिए उस राज्य के लोग कितना परेशान होंगे। और यही सारी चीजें ना मैं बोलता हूं, अगर मैं नेता बना तो मैंने तो इतना सारा वीडियो बनाया है कि अगर मैं नहीं काम करूंगा तो मेरे खिलाफ जो है रोज जो है एक हजार लोग वीडियो बनाना शुरू कर देगा, तो मुझे इस डर से भी काम करना पड़ेगा।
हम्म।
और अगर मैंने मान लीजिए नहीं ही काम किया तो पचहत्तर साल से नेता आप लोगों को ठगते आ रहे हैं ना, पांच साल manish Kashyap ठग लेगा, बात खत्म। पांच साल मेरे से, मेरे से ठगा जाइए लोग, क्या पता जो है मैं कुछ कर जाऊं।
हम्म। हम्म। अच्छा, पहला काम हो गया, दूस-, बाकी के चार काम कुछ सोचा होगा आपने?
देखिए दलालों को जो है, दलालों को जो है भगाना है पहले, उसके बाद से बाढ़ पे काम करना है। अगर बिहार का भाग्य बदलना है तो सबसे पहले बाढ़ पे काम कीजिए।
हाँ।
उसके बाद से दूसरा काम, तीसरा काम शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करना। सरकारी अस्प-, सरकारी स्कूलों की स्थिति देख लीजिए आप, कितना जर्जर है, कितना मतलब कि खराब है, कितना बर्बाद है। चौथा काम जो है वो स्वास्थ्य व्यवस्था, आप सरकारी अस्पताल में चले जाइए, लोग मरते रहते हैं और ये लोग जो है इंजेक्शन तक नहीं देते हैं।
हम्म।
और पता है क्या करते हैं, अगर पैर, अगर कहीं रोड एक्सीडेंट हुआ, पैर में फ्रैक्चर है और आप पीएमसीएच में चले जाइए इलाज कराने जाइए ना, तो आपका इलाज तो करेंगे लेकिन उनमें, उसमें इन्फेक्शन हो जाएगा। प्राइवेट अस्पताल में आके दो बार पैर जो है आपका पैर का इलाज करवाना पड़ेगा। ऐसे अनेकों उदाहरण है।
हाँ।
मोतिहारी में एक जो है श्रीवास्तव जी जो है ना जाने कितने दिन से भटक रहे हैं, जो पीएमसीएच में गए थे इलाज कराने, गलत इलाज कर दिया। इससे अनेकों उदाहरण है। उसके बाद से पांचवा काम, अगर मेरे दरवाजे पे कोई मां आ जाएगी ना और किसी भी समस्या को लेके आएगी ना, तो ये मनीष बेटा जो है ना उस माँ के आंखों का आंसू पोंछने के लिए सबसे पहले जो है कदम उठाएगा। चाहे कोई भी माँ हो, कहीं से भी माँ हो, कहीं की भी माँ हो, आए, अब मेरे से होगा, मैं उनके आंखों का आंसू पोंछूंगा। ये पांच काम जरूर करूंगा।
आ, अभी आपने कहा ना जनता से कि मेरे को भी पांच साल एक बार आप मौका देकर देख लीजिए। दिक्कत ये है कि इतनी बार जनता ठगी गई है कि वो, कि वो आ, आप हो गए या कोई भी हो गए।
अरे तो जिसको देना है उसको दीजिए, नहीं हम ये नहीं कर, हम कड़वा बोलेंगे, आप मेरे नहीं
अब मैं केजरीवाल की बात करूं, मानिए केजरीवाल, उन्होंने अपने बच्चों की कसम खाई, अपनी, अपनी, अपने परिवार की कसम खाई, क्या किया उन्होंने? सारी कसम तोड़कर फिर से गठबंधन कर लिया।
मत दीजिए मौका, नहीं नहीं तो मुझे मत दीजिए मौका, जिनको आप देते आ रहे हैं उनको मौका दीजिए।
तो इनको मतलब आप कह रहे हैं भरोसा है तो दीजिए, वरना आपके हाथ में है।
हाँ नहीं नहीं, अगर भरोसा नहीं है तो मत दीजिए। बस मैंने साफ साफ बोला कि वोट देने से पहले आप अपने बीबी के आंखों में आंखें डाल लीजिएगा, आप अपने माता पिता के आंखों में आंखें डाल लीजिएगा, आप अपने बच्चों के आंखों में आंखें डाल लीजिएगा और बोलिएगा इस बार जो है मैं तुम लोगों का भविष्य बनाने जा रहा हूं, नेता या नेता के बच्चों का भविष्य बनाने नहीं जा रहा हूं।
ठीक।
बिहार उसी दिन बदल जाएगा।
मुझे लगता है कि एक चीज पर और काम करना चाहिए। अगर आप जीतते हैं तो मैं तो आपको सलाह ही दे पाऊंगी, बाकी मुझे लगता है नेताओं को प्रमुख तौर पर खुद भी जाति, मैं पश्चिमी यूपी से हूं।
कहां से हैं आप? यूपी से।
हम्म।
कभी बिहार आइए।
मैं, मैं इतने लोगों के बीच में काम करती हूँ, उनमें से मैक्सिमम बिहार के ही लोग हैं और मैं उनसे सुनती हूँ जिससे मैं बात करती हूँ।
हम्म,
मैं फॉर एग्जाम्पल अपने बराबर में एक लड़की बैठती है सृष्टि, किसी से भी, मैम ये कौन सी जाति का है, मैंने कहा सृष्टि तुम कहाँ से हो?
हम्म, हम्म,
मैम मैं बिहार से हूँ। मैम वहां पे तो यही बातें चलती हैं।
हम्म।
मेरे जो स्कूल के फ्रेंड्स थे, मैं पहले जाति पूछू, इतना जो जाति बच्चे बच्चे के दिमाग में भर गया है।
मैंने आपका जा, मैंने आपका जात पूछा, मैंने आपका जात पूछा।
आपने नहीं पूछा क्योंकि आप नेतागिरी में उतर रहे हैं, लेकिन वो एक कॉमन लड़की क्यों पूछती है?
अरे बिहार में नेतागिरी में उतरने के लिए जो है ना, पहले जातीय जनगणना कराना ज़रूरी होता है।
यही यही तो मैं पूछ रही हूँ कि जाति लोगों के दिमाग से कब, जब तक ज, मैं आपको नहीं पूछ रही, मैं कह रही हूँ जब तक जनता जाति के आधार पर वोट देगी, उनके दिमाग से जाति कैसे निकालेंगे?
और मैं नहीं करता हूँ, मैं ये सारी चीज़ें नहीं करता हूँ।
डॉक्टर के पास जाते हैं, मुसलमान डॉक्टर कोई फर्क नहीं पड़ता।
तो फिर फिर होली दीपावली, होली होली दीपावली है ना, ट्रेनों में भर भर के जाइए और ट्रेनों में भर भर के आइए, बात खत्म।
हम्म
और उससे अगर उभरना चाहते हैं तो ठीक है। और manish Kashyap के राह में इसलिए भी नेता बिहार के रोड़ा अटका रहे हैं। देखिए समझिए, मैं एक गरीब परिवार से उठा हूँ, सोशल मीडिया पे मेरे सारी कहानी जो है पब्लिश है, सब लोग जानते हैं कि कहाँ से उठ के जो है किस प्रकार से संघर्ष करके manish Kashyap यहाँ तक पहुंचा है।
पब्लिक है, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म
अगर अगर इन लोगों को लगता है कि manish Kashyap जीत के सदन में घुस गया तो इस बार अकेला manish Kashyap है, अगली बार पचास नए manish Kashyap खड़े हो जाएँगे।
हम्म हम्म
तो 50 नए manish Kashyap खड़े होंगे तो इस बार अकेला manish Kashyap दो चार पांच नेता को परेशान किया है। 50 manish Kashyap जब जिस दिन खड़े हो जाएंगे और इस बैकग्राउंड के बच्चे जो है सदन में और विधानसभा में घुसना शुरू हो जाएंगे तो बिहार के सारे जो है भ्रष्ट नेता परेशान हो जाएंगे, सारे भ्रष्ट नेता परेशान हो जाएंगे।
हम्म हम्म
अड़तीस जिला में एक एक manish Kashyap जैसा नेता हो जाए जो चीखे, चिल्लाए, रोए, गाए, दौड़े, जो भी करना हो करे, लेकिन हर बार जो है बिहार के विकास की बात करे तो ये सारे भ्रष्ट नेता परेशान हो जाएंगे जो आते तो हैं राजनीति में लोगों का भावनाओं के साथ खिलवाड़ करके, लेकिन पांच साल के बाद जो है अरबों और खरबों के मालिक हो जाते हैं, ना जाने कहां कहां उनकी संपत्तियां हो जाती है, कहां कहां कंपनियां हो जाती है।
बिल्कुल। हम्म हम्म
तो ऐसे ऐसे लोगों का इलाज करने के लिए मैं आया हूं।
ठीक है, अब मुझे ये बताइए, सोशल मीडिया के इस दौर में इसकी कितनी पावर है ये हम सबको पता है।
हम्म
manish Kashyap के पास एक प्लस पॉइंट क्या है कि वो एक यूट्यूबर भी हैं, पत्रकार भी रहे हैं, दुनिया देख ली, जेल भी होकर आ गए, चाहे जिस भी केस में गए, जो भी आरोप लगे वो सब हट गया, सारी चीजें दुनिया के सामने।
हम्म हम्म।
एक यूट्यूबर होने के क्या फायदे हैं, और जितना मैं, मैं जितना पढ़ पाई, समझ पाई, शायद हैक हुआ था आपका, कॉपीराइट स्ट्राइक आया था पाकिस्तान से, ये पूरा एजेंडा क्या चल रहा है कि आप एक यूट्यूबर हैं तो वहां से भी तोड़ने की कोशिश की जा रही है, इधर से कॉपीराइट स्ट्राइक भेजा जा रहा है, कोई एजेंडा चल रहा है क्या?
देखिए मेरे चैनल को जो है टेक डाउन कराने का प्रयास जो है बिहार के कुछ लोगों ने किया है। मेरे पास सारा सबूत है, मेरे पास सारा सबूत है। उन लोगों ने कुछ पैसा देके पाकिस्तानी हैकर को हायर किया, पाकिस्तानी हैकर को।
अच्छा।
वो पाकिस्तानी हैकर ने जो है मुझे बेवजह जो है स्ट्राइक दिया और उसका मकसद था मुझे चार पांच स्ट्राइक देना जो है वो बीस पच्चीस दिन के अंदर, एक महीना के अंदर वो चार पांच स्ट्राइक देने वाला था। उसने जब पहला स्ट्राइक दिया उसके बाद से मैंने अपने टीम को लगाया, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरे साथ manish Kashyap के साथ हो रहा है, भारत में जितने भी यूट्यूबर हैं जिनका सब्सक्राइबर एक लाख से ज्यादा है उनके ऊपर जो है ये लोग जो है अटैक करते हैं। एक मिलियन वाले हैं उनके ऊपर जो है थोड़े बड़े अटैक करते हैं। और जैसे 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 सब्सक्राइबर बेस बड़ा होता है वैसे बड़े बड़े हैकर अटैक करते हैं। और ये सारे हैकर जो है पाकिस्तान के होते हैं और इनको अटैक करने के लिए भारत से लोग जो है ना वो मतलब कि हायर करते हैं।
बिहार से किसी ने मेरे चैनल को जो है उड़वाने के लिए हायर किया था पाकिस्तानी हैकर को। वो रावलपिंडी का हैकर है पाकिस्तान का। 18 साल का बच्चा है वो, 18 साल का।
अच्छा।
और उसने जो है स्ट्राइक दिया टेक डाउन करने के लिए। उसके बाद से उस वीडियो पे, वीडियो पे मैं, मैं, आ, मैं, मेरे वीडियो पे, मेरे वीडियो पे आया
स्ट्राइक किस चीज पर आया? क्योंकि स्ट्राइक तो आप काउंटर कर सकते हैं ना। उसमें बैकग्राउंड में कोई म्यूजिक था?
और कुछ नहीं था।
आपका वीडियो था।
हाँ मेरा वीडियो था, स्ट्राइक आया। फिर आ, मैंने अपने आदमी को लगाया कि भाई मेरे कंटेंट पे स्ट्राइक, मैंने वो जो डिफॉर्मेशन जो भी क्या होता है वो काउंटर करने के लिए मैंने अपने मैनेजर को बोल दिया।
हाँ। हम्म काउंटर कर सकते हैं। हाँ।
उसके बाद से आ, उधर से आ, मैनेजर ने पता किया कि कैसे कैसे करना है, तो फिर उसने मतलब कि वो नहीं किया। फिर स्ट्राइक रह गया मेरे चैनल पे।
हम्म।
अब क्या होता है वो उस मैनेजर को ही पता। उसके बाद से क्या हुआ कि मैंने बोला कि इस काम पे लग जाओ कि इसका पता लगाओ कि किसने स्ट्राइक दिया है, क्योंकि बड़ा चैनल स्ट्राइक नहीं दिया था।
हम्म।
मैंने पता लगाया तो उसका नाम आया ईमेल आईडी पे।
हम्म।
उस ईमेल उस ईमेल आईडी से मैंने यूट्यूब चैनल सर्च किया। चैनल सर्च किया तो मेरा दिमाग हैक हो गया कि अरे यार इसका चैनल दिखा रहा है इंडिया, लोकेशन दिखा रहा है चैनल का इंडिया, और ये बैठा है पाकिस्तान में।
इंडिया।
अब इसकी जानकारी कैसे इकट्ठा करें? तो उसके कम्युनिटी में गया मैं, उसके चैनल पे एक वीडियो नहीं, सिंगल वीडियो नहीं उसके चैनल पे, और सब्सक्राइबर जो है उसके चैनल पे दो ढाई लाख सब्सक्राइबर थे। मैं उसके बाद से उसके कम्युनिटी में गया, कम्युनिटी में देखा तो बिहार के सिंगरों का गाना सिर्फ है कम्युनिटी में, भोजपुरी, मगही, मैथिली गाना, सिर्फ यही गाना है और उसका अपना कंटेंट है।
अपना कंटेंट नहीं था उसमें। हम्म।
बिहार के सिंगरों का गाना उसके कम्युनिटी में, जो पाकिस्तान का जो हैकर है उसके कम्युनिटी में।
हम्म।
उसके बाद से मैंने सिंगर का गाना निकाला, उसमें नंबर, मोबाइल नंबर फ्लैश करते हैं, नए नए सिंगर फ्लैश करते हैं। उस पर मैंने फोन किया, मैंने बोला कि तुम लोगों ने हैक कराया मेरा चैनल। मेरे मैनेजर ने बोला कि मनीष भैया छोड़ेंगे नहीं, तुम लोगों का पता लगाएंगे। अब वो आदमी डर गया, वो डरा और बोला कि हमारा काम नहीं है, ये पाकिस्तानी का काम है। तो उस मैनेजर ने बोला कि भाई पता बता दो, उस पाकिस्तानी का नंबर दे दो। तो उसने नंबर दिया, नाइन टू से नंबर था पूरा, वो जो व्हाट्सएप पे कॉल किया मेरा मैनेजर। अब वो बोल रहा है क्या कि पैसा दीजिए।
अच्छा।
उसके बाद से बोल रहा है कि पैसा दीजिए, हमसे कॉन्ट्रैक्ट कीजिए, हम, हम हमें चैनल मैनेज करने के लिए दीजिए, और नहीं तो फिर हम आपका चैनल टेक डाउन करेंगे।
हम्म।
फिर उसके बाद से हमने बात किया, सब कुछ किया।
अच्छा।
उसके बाद से वो बोला कि manish Kashyap को बोलिए कि वो पाकिस्तान के खिलाफ वीडियो बनाना बंद करे, वो बॉर्डर पे आके वीडियो बनाते हैं। बाकायदा मेरे पास उसका वीडियो है, सब कुछ है, ऑडियो वीडियो सब कुछ है। फिर मेरे मैनेजर ने बोला, मेरे मैनेजर ने उससे बात कराया, मैंने उसको प्यार से समझाया कि भाई पाकिस्तान के बॉर्डर पे तो आके वीडियो बनाऊंगा ही, अगर तुम नहीं सुधरे तो हमारे पास रफेल फाइटर भी है, हम बम भी गिरा देंगे वहां पे। हम वीडियो में बोले हैं उसको।
हम्म।
वो गया घर पे और शाम को जो है वो स्ट्राइक वापस लिया। उसके बाद से मैं उससे पूछते रह गया, उसने बताया कि भाई हम तो पाकिस्तान गए हैं, हमें आपसे क्या मतलब है भाई, आप अच्छे आदमी हो, नौ महीना आप जेल में रहे थे, आप चुनाव लड़ना चाहते हो, आप ये करना चाहते हो। मेरा इतना जानकारी उसने बताया, मैंने सोचा कि ये पाकिस्तान में रहने वाला बंदा जो है मेरा जानकारी कैसे।
हम्म, सही बात।
उसको पाकिस्तान के खिलाफ मैंने जितना वीडियो बनाया था ना, उस हैकर को मेरा वीडियो लिंक के थ्रू भेजा गया कि तुम देखो।
यानी मेरे खिलाफ जो है उसके प्रति नफरत भरा गया कि हाँ तुम नफरत करो।
हम्म।
और उसने पूरा प्रयास किया मेरा चैनल टेक डाउन करने के लिए, मैंने पता लगाया और तीन वीडियो मैंने उस हैकर का बनाया, तीन वीडियो।
हम्म।
और जिन लोगों ने जो है ये साजिश करने का प्रयास किया, या जो लड़का जो है मुझे नंबर दिया उस पाकिस्तानी का, उस लड़के का भी वीडियो बनाया।
हम्म। हम्म।
बिहार में बैठे हैं लोग ऐसे लोग जो मेरे चैनल को टेक डाउन कराना चाहते हैं, मेरे फेसबुक के किसी भी वीडियो को, जैसे फेसबुक पे वीडियो आता है उस वीडियो के लिंक को उठा के टेलीग्राम ग्रुप में डाल देते हैं रिपोर्ट करने के लिए।
बताइए।
ये सारी जानकारी है, लेकिन मैं अभी कुछ बड़ा लड़ाई में लड़ रहा हूं, बड़ा लड़ाई लड़ रहा हूं, उस पर मैं व्यस्त हूं। जिस दिन मैं इनसे, इन सबसे निकलूंगा, इन जैसे चमन, मैं कुछ नहीं बोलना चाहता हूं, इन लोगों से मैं निपट लूंगा, एकदम हंड्रेड परसेंट निपट लूंगा।
हम्म। हम्म।
और देश के बड़े यूट्यूबरों से भी कहना चाहता हूं कि आप लोग अपना अपना चैनल सुरक्षित रखें, आप भी सुरक्षित रखें।
हम्म। हम्म।
18 मिलियन सब्सक्राइबर है आपके एक चैनल पे, और अनेकों चैनल है जो पांच पांच सात सात मिलियन है, और पीछे जो है मिलियन उलियन वाला है, ये सारा जो है ये लगा हुआ है, इतना सारा चैनल है ना, तो आपके भी चैनल पे ध्यान होगा उन हैकरों का।
हम्म।
और जब आपके चैनल को देखेंगे ना कि अरे 18 मिलियन, तो आपसे जो है कम से कम जो है 10 करोड़ रुपया डिमांड करेंगे। एक लाख वाले का सब्सक्राइबर बेस वाले से जो है एक लाख रुपया डिमांड करते हैं, पचास हजार से एक लाख रुपया डिमांड।
क्राइटेरिया सेट है।
एक मिलियन वाले से जो है वो 10 लाख रुपया डिमांड करते हैं, 10 मिलियन वाले से जो है एक करोड़ रुपया डिमांड करते हैं। वो सेट है, सेट है। और
तो फिर तो यूट्यूब को भी अपनी पॉलिसी थोड़ा स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी ना।
नहीं, पॉलिसी यूट्यूब को जो है स्ट्रांग तो करनी ही पड़ेगी, लेकिन यूट्यूब भी इस चीज को डिसाइड कर, जैसे अयोध्या में हम लोग रिपोर्टिंग कर रहे थे, बैकग्राउंड में जो है गाना बज रहा है किसी भी सिंगर का, भाई तो उसका मतलब ये हुआ कि हम रिपोर्टिंग करना छोड़ दे।
हाँ।
हम तो अयोध्या में पूरा साउंड सिस्टम को बंद नहीं करा सकते थे।
सही बात है।
इस वजह से मुझे बड़े-बड़े चैनलों के रिपोर्टर मिले, मुझे बड़े चैनलों के, नेशनल news के सबसे बड़े से लेके और टॉप टेन जो चैनल है उन सब के रिपोर्टर मिले, और बोले कि मनीष जी हम लोग तो परेशान हैं अयोध्या में कि रामराज आया है, लेकिन ये जो पॉलिसी है यूट्यूब की, जो बैकग्राउंड में गाने बज रहे हैं उससे हम लोग परेशान हैं।
हाँ, ये दिक्कतें हैं।
जैसे यूट्यूब पे वीडियो डाल रहे हैं आ, वो लोग परेशान कर। मुझे एक बड़े चैनल के जो है, आ, जो हेड है, जो देखते हैं सोशल मीडिया उसका सब देखते हैं, बोले थे कि इतना परेशान करता है सब ये दस दस हजार, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस हजार सब्सक्राइबर वाले यूट्यूबर जो बाहर बैठे हुए हैं, इंडिया में नहीं बैठे हुए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा है, बाहर बैठे हुए हैं, वो लोग इतना परेशान करते हैं, बड़े बड़े चैनलों से एक एक करोड़ रुपया डिमांड करते हैं, एक एक करोड़ रुपया, चैनल बड़ा चैनल, नेशनल चैनल, वो लोग परेशान है।
हाँ, ये है दिक्कतें। हम्म। हम्म।
तो यूट्यूब को ये पॉलिसी में चेंज करना चाहिए कि अगर बैकग्राउंड में कोई news कंटेंट बना रहा है और बैकग्राउंड में कोई गाना बज रहा है तो उस पर स्ट्राइक तो किसी भी हाल में ना आए। हाँ, रेवेन्यू क्लेम कर सकते हैं, और रेवेन्यू क्लेम का भी तरीका आप फिक्स कीजिए कि 10% से 25% मैक्सिमम 25% और मिनिमम 10%, 25% से ज्यादा नहीं। कुछ लोग तो 100% क्लेम कर लेते हैं, फिर हम news चैनल वाले करेंगे क्या, करेंगे क्या?
हम्म। हम्म।
तब तो फिर हम सारे न्यूज़ चैनल वाले एक दिन बैठ जाएँगे और जितने म्यूज़िक चैनल वाले हैं उनके खिलाफ वीडियो बनाना शुरू कर देंगे।
नहीं, मैं आपको बताती हूँ, ये
देखिए
आप सीएमएस का ऑफ कैमरा सीएमएस का ज़िक्र कर रहे थे आप, वो क्या है थोड़ा बताइए?
सीएम देखिए यूट्यूब ने पहले क्या किया कि बहुत सारे लोगों को सीएमएस दे दिया पहले, बहुत पहले, अब सीएमएस नहीं देता है।
अच्छा, अच्छा।
सीएमएस के थ्रू जो है उन लोगों को इतना ज़्यादा, जैसे बिट्टो पावर है ना चीन के पास, अमेरिका के पास, रसिया के पास, ये सीएमएस वाले जो है इतना फर्जीवाड़ा करते हैं, इतना फर्जीवाड़ा, आपका चैनल ले लेंगे, बोलेंगे कि 20 परसेंट हम आपसे लेंगे और आपका चैनल को हैंडल करेंगे, आपके कंटेंट को अलग अलग जगह दिखाएँगे, लेकिन यूट्यूब और फेसबुक का ही पैसा देंगे, वो भी देंगे तीन महीना बाद, चार महीना बाद।
अच्छा, वीटो पावर। हुँ, हुँ। अच्छा।
और भी बहुत समय तो ऐसा होता है कि आपका एक्सेस लेके रखते रखे रहते हैं, आपके चैनल को ही खत्म कर देंगे और बोलेंगे कि किसी हैकर ने हैक कर लिया।
हाँ।
अब आपका चैनल का खत्म कर दिए, पूरा कंटेंट डिलीट कर दिए, चैनल का नाम बदल दिए, चैनल का यूआरएल बदल दिए। अब आप सर्च मारिएगा आपका चैनल आएगा नहीं, वो बोलेंगे कि हमने कुछ किया नहीं है, तुमने डिलीट किया है, तुमने डिलीट करवाया है। ये सीएमएस वाले भारत में बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा करते हैं, बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा करते हैं।
हुँ।
इन सब चीजों पे भी कार्रवाई होना चाहिए। यूट्यूब को जो है कुछ कॉमन रूल, कॉमन रूल बनाना चाहिए और स्ट्रिक्ट बनाना चाहिए, सबके लिए बनाना चाहिए।
हुँ।
कॉपीराइट कौन दे सकता है, कौन नहीं दे सकता है, ये भी बनाना चाहिए।
सही बात।
नहीं तो ये जो बड़े-बड़े मठाधीश जो लोग हैं, सीएमएस वाले जो लोग हैं, ये बेवजह जो है चैनलों को परेशान करते हैं। और न्यूज सेगमेंट वाला अगर चैनल कोई चला रहा है तो कम से कम न्यूज सेगमेंट वाले को तो आप लोग बकस दीजिए। अगर स्ट्राइक आ रहा है न्यूज सेगमेंट में, अगर स्ट्राइक आ रहा है तो उसका ये लिमिट मत रखिए कि 90 दिन के अंदर तीन ही वीडियो पे स्ट्राइक आएगा। कहां से वीडियो लेके आएंगे भाई? रोड एक्सीडेंट किसी का हुआ और किसी ने वीडियो बना लिया, उसको हम चलाएं कि नहीं चलाएं? कहीं दंगा हुआ, किसी ने एक ही मोबाइल से वीडियो बनाया और उसको सारे चैनलों को चलाना है, चलाए कि नहीं चलाए? तब तो हम लोगों को छोड़ देना पड़ेगा। कहीं भारत में बहुत अच्छा काम हुआ और किसी एक ही एक ही मोबाइल वाले ने रिकॉर्ड किया, उसको हम लोग चलाएंगे और जिसने रिकॉर्ड किया बाद में उसका मूड हुआ कि नहीं सबको कॉपीराइट दो, स्ट्राइक दो, तब क्या करेंगे?
हाँ, अपने मूड के हिसाब से। हुँ।
तो इसके लिए एक नियम होना चाहिए। अगर हम चला रहे हैं उन सब चीजों को, अगर हम पूरा वीडियो उसी का चला रहे हैं, पूरा ए टू जेड शुरू से लेके आखिरी तक चला रहे हैं, सिर्फ वही वीडियो चला रहे हैं, तो 50% वो रेवेन्यू शेयर कर ले, 50%। लेकिन अगर मान लीजिए कि हम 10 मिनट का वीडियो बनाए हैं जिसमें 2 मिनट का उसका क्लिप दिखा रहे हैं, 8 मिनट हम मेहनत कर रहे हैं, तो भाई वो भी तो देखिए। तो 10% से 25% तक रेवेन्यू शेयर सिस्टम रखिए। और अगर 100% वीडियो उठा के, जैसे आपका वीडियो है और आपका वीडियो 100% उठा के मैंने डाल लिया, तो 50% रेवेन्यू शेयर कराइए।
हुँ। हुँ।
तब जाके जो है छोटे बड़े सारे क्रिएटरों को, छोटे बड़े सारे न्यूज चैनल वालों को फायदा होगा और यूट्यूब आपको भी फायदा होगा।
बिल्कुल।
यूट्यूब आप अगर नहीं होते तो शायद हम जैसे लोग जो है यहाँ पे खड़े नहीं होते। ये भी यूट्यूब चैनल पे ही मेरा Interview कर रही है और manish Kashyap आज लोग जानते हैं, वो यूट्यूब के वजह से ही जानते हैं। तो यूट्यूब को भारत में कुछ पॉलिसियों पे काम करना होगा, कुछ पॉलिसियों को चेंज करना होगा।
आज जो है बड़े बड़े क्रिएटर जो है यूट्यूब के कुछ पॉलिसियों से परेशान है, तो उस पर ध्यान देना होगा यूट्यूब को।
ठीक है, बहुत सीरियस सा मैटर हो गया। एक थोड़ा और लाइटर नोट में एक सवाल पूछती हूँ। पहले एक वीडियो मैं अपने दर्शकों को दिखाना चाहूंगी। ये वीडियो है मनीष कश्यप का उस दौरान का जब वो अयोध्या में हमारी टीम के साथ ये कह लीजिए कवरेज ही करने के लिए चले गए थे। NMF news पर ओपनिंग भी कर दी थी और हमारी नौकरी खतरे में आने वाली बात हमें लगने लगी थी। खैर मजाक की बात है। मुझे ये बताइए, बिहार में तो सन ऑफ बिहार और ये सारी चीजें चली रही हैं, अयोध्या में मैंने देखा बॉस मेरे गाड़ी चला रहे हैं और वहां पर मनीष कश्यप, मनीष भैया, और लोग गाड़ी पर चढ़ गए। वो तस्वीरें आप देख भी रहे हैं अभी। ये प्यार और ये जो अप्रिसिएशन मिला, इसी ने आपको कॉन्फिडेंस दिया है कि बिहार में मुझे उतरना चाहिए मैदान में।
अच्छा, एक मैं बात बता रहा हूँ, जैसे आपने बोला कि, कि मेरी नौकरी खतरे में, ऐसे भी खूबसूरत लो, लोगों की नौकरी जो है खतरे में नहीं जाती है, ठीक है ठीक है, मैंने भी मजाक ही किया है, ठीक है <laughs> ठीक है, तो चलिए ठीक है, लेकिन जो प्यार आपने देखा वो एक बार बिहार में मेरे साथ ग्राउंड पे चलिए, फिर देखिए और फिर निर्णय कीजिए।
<laughs> वो तो मैंने आपसे मजाक में कहा ऐसे ही। <laughs> अच्छा, आपने मेरी खूबसूरती में मजाक उड़ा दिया। <clears throat> हम्म। हम्म।
आप बताइएगा मुझे कि मनीष कश्यप तुमको चुनाव लड़ना चाहिए कि नहीं लड़ना चाहिए। एक बार बिहार चलिए, बिहार के लोग उम्मीद से 75 साल से गांधी जी के जाने के बाद बिहार के लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं।
हम्म। हम्म।
जो सत्याग्रह हुआ उसके बाद से लोग देखे कि देश आजाद हो गया हो उन्नीस सौ सैंतालीस में, लेकिन वो 75 साल से उम्मीद लगाए बैठे हैं कि देश आजाद हुआ, देश का विकास हुआ, बिहार का विकास कब होगा।
हम्म।
तो लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं।
हम्म।
कुछ लोगों को मेरे से उम्मीद है, इसलिए लोग इतना प्यार देते हैं बस।
हम्म।
लेकिन मैं जाते जाते एक ही बात कहूंगा, नहीं नहीं नहीं, मैंने पहले पहले यूट्यूब पे मैं कह देना चाहता हूं, जो हैक वैक कर रहे हैं उन लोगों को मैं कह देना चाहता हूं कि भारत सरकार भी कुछ पॉलिसी लाए कि अगर बेवजह किसी का यूट्यूब चैनल कोई भी हैक करने का प्रयास करे तो उसको दंडित किया जाए।
नहीं, जाते जाते मेरा एक सवाल रहेगा, ये तो आप अपनी बात पूरी कर लीजिए। हम्म। ठीक, ठीक है।
बेवजह किसी का भी यूट्यूब चैनल कोई भी हैक कर लेता है। और भारत में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दिन रात परेशान हैं। बड़े बड़े, अभी कुछ दिन पहले एक बड़े यूट्यूबर का चैनल जो है हैक करने का प्रयास किया गया, हैक कर लिया गया था।
हाँ।
तो ये सारी चीजें इस पे जो है यूट्यूब को जो है आज डिजिटल जमाना है, यूट्यूब का जमाना है, तो यूट्यूब जो है इस सब चीजों पे ध्यान दे। और पाकिस्तानी हैकरों, मैं कहना चाहता हूं तुम लोगों से कि अगर भारत के यूट्यूब चैनल को हैक करने का प्रयास करोगे तो 36 रफेल फाइटर हम लोग मंगा के रखे हैं, 36 और ऑर्डर करेंगे। और पाकिस्तान के हैकरों, अगर दोबारा मनीष कश्यप का चैनल या हिंदुस्तान के किसी भी यूट्यूबर का चैनल हैक करने का प्रयास किया तो याद रखना, हम में से बहुत सारे यूट्यूबर कुंवारे हैं और आपके यहाँ बहुत सारी सीमा हैं। हम लोग बड़े प्यार से लेके आएंगे और दहेज में रावलपिंडी, लाहौर और कराची भी लेके आएंगे। तो विनती है भूखा नंगा भिखमंगा देश के भिखमंगा हैकरों, कम से कम हिंदुस्तान के किसी भी यूट्यूबर का चैनल हैक करने का प्रयास मत करो।
ये जो जाति जाति की चर्चा हमने शुरुआत से की थी, लालू प्रसाद यादव, उनके बेटे, उनका परिवार अपने घर में ताजिया पूछता है, मोदी को हिंदू विरोधी बता देते हैं, जो मंदिर का इनॉग्रेशन कर रहे हैं, जो सनातन को आगे बढ़ा रहे हैं। लालू के उस बयान पर बस आपका कमेंट।
देखिए, लालू जी तो अभी बुजुर्ग हो चुके हैं। लालू जी के संघर्ष का मैं सम्मान करता हूँ, संघर्ष करके जो है वो इस मुकाम पे पहुंचे हैं, वो सम्मान करता हूँ मैं। लेकिन लालू जी एक चीज भूल गए हैं कि वो हिंदू कुल में पैदा हुए हैं, वो ये भूल गए हैं।
हम्म।
समय शायद से वो उम्र हो गया है, पचहत्तर साल से ज़्यादा हो गए हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, वो चीज़ें, वो हिंदू कुल में पैदा हुए हैं, यदुवंशी हैं, श्री कृष्ण वंशी हैं, वो भूल गए हैं। श्री कृष्ण ने गीता का पाठ पढ़ाया था, राक्षस और भगवान में उन्होंने फर्क बताया था, देव और दानव में उन्होंने फर्क बताया था, इंसान और जो हमारे यहाँ के अभी जो लोग हैं जो देश विरोधी काम करते हैं, आतंकवादी, इन लोगों में उन्होंने फर्क बताया था, उस समय ही गीता में ही फर्क बताया था। ये चीजें लालू जी भूल गए। तो लालू जी मैं कहना चाहता हूँ सम्मान के साथ कि आप एक बार गीता जरूर पढ़ें।
हम्म।
गीता पढ़ने के बाद आप खुद निर्णय करेंगे कि कौन गलत कौन सही है। मैं आपके संघर्ष का सम्मान करता हूं, लेकिन अब मैं आपको, अगर आप मौका देंगे लालू जी, तो मैं आपको जो है एक गीता जो है उपहार स्वरूप जरूर दूंगा। पढ़ने के बाद आप बताइएगा कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए।
ठीक है, तो बिहार में क्या बदलाव आएगा, manish Kashyap को जनता मौका देगी या नहीं, देखना दिलचस्प रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ जुड़ने के लिए, और जितने भी दर्शकों ने मुझे देखा ये Interview, मनीष कश्यप की बातें आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। नमस्कार।
जय हिंद।